आज की वीडियो में हम जानेंगे कि आप अपने Mi TV को update kaise kare सकते हैं, ठीक है। यानी हम software update की बात कर रहे हैं और वो इसलिए करना जरूरी रहता है क्योंकि आपकी बहुत सारी जो एप्लीकेशन है वो प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं कर रही होती है और आपका जो टीवी है वो भी काफ़ी लैगी लैगी फील करता है। तो आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है बालकृष्ण और हमारे चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, शाम को मेरे फ्रेंड की एक कॉल आई थी, तो उसको ये समझ नहीं आ रहा था कि जो Mi TV है उनका, उसको वो update kaise kare. बेसिकली update करने का ये रहता है कि जैसे आपका जो एंड्रॉयड टीवी है या smart tv है वो वाईफाई के साथ या इंटरनेट के साथ जब कनेक्टेड नहीं होता है तो बहुत सारी जो एप्लीकेशन होती है हमारे एंड्रॉयड टीवी में वो प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं करती, ठीक है। तो इसलिए हमें software को update करना रहता है। इस, तो वो किस तरीके से कर सकते हैं, तो मैं अपने फ्रेंड के लिए वीडियो बना रहा था, तो मैंने सोचा कि आ, आप लोगों के लिए भी मैं इस वीडियो को शूट कर देता हूँ ताकि एक साथ आ, डबल काम हो जाए। तो जैसे उनके केस में क्या था कि उनके पास इंटरनेट नहीं था, ठीक है। अब जिनके पास इंटरनेट नहीं है वो क्या कर सकते हैं, जैसे मोबाइल के हॉटस्पॉट को ऑन कर सकते हैं या फिर घर में अगर वाईफाई अवेलेबल है उनके तो उससे वो अपने एंड्रॉयड टीवी को जो है कनेक्ट कर सकते हैं। उनके पास एम आई का टीवी है और सेम जैसे मेरा भी Xiaomi का टीवी है, यानी एम आई का टीवी है। तो इसके अलावा बाकी जितने भी एंड्रॉयड टीवी रहते हैं उनका भी ऑलमोस्ट सेम ही प्रोसेस रहता है, जस्ट जो सेटिंग है वो आगे पीछे मिलती है। टॉप में जाने के बाद आ, सबसे पहले सेटिंग में जाएंगे, सेटिंग पे ओके प्रेस करेंगे। तो जैसे मेरे फ्रेंड के केस में क्या था कि जो उनका वाईफाई था या इंटरनेट था वो ऑफ था, ठीक है। ऐसा नहीं कि उनके घर में वाईफाई नहीं था, वाईफाई उनके घर में प्रॉपर लगा था, लेकिन वो टीवी के साथ कनेक्टेड नहीं था। तो आपने सबसे पहले इसमें जाना है नेटवर्क एंड इंटरनेट की सेटिंग में। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे वाईफाई, ठीक है, ये डिसेबल है तो इसको वो अनेबल करेंगे, यानी आप लोग भी इसको अनेबल करेंगे। तो वाईफाई को अनेबल करने के बाद आपको वाईफाई के इस तरीके से बहुत सारे नेटवर्क आएंगे। तो जो भी आपका नेटवर्क होगा आप उस पर ओके प्रेस करेंगे और उसको कनेक्ट कर देंगे। तो हमारे केस में जियो फाइबर फाइव जी वाला नेटवर्क है और उसको हम ऑलरेडी कनेक्ट कर चुके हैं। तो जैसे आपके केस में क्या होगा, जैसे मान लेते हैं हम फोर जी वाले से कनेक्ट करना चाहते हैं तो ओके प्रेस करेंगे। तो जो भी आपके वाईफाई का पासवर्ड रहेगा या हॉटस्पॉट का पासवर्ड रहेगा आप उसको यहाँ पर एंटर कर देंगे और एंटर करने के बाद आप इस तरीके से कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। अब जैसे ही आपका वाईफाई कनेक्ट हो जाता है उसके बाद अपने आप ही ऑटोमेटिकली एक्चुअली जो आपका एंड्रॉयड टीवी है वो अपने आप ही update हो जाएगा, ठीक है, फ्यूचर में। लेकिन ऐसा होता है कई बार जो वाईफाई होता है हमारे पास वो कुछ टाइम के लिए होता है, जैसे मोबाइल से आप सिर्फ कुछ टाइम के लिए जो है update करना चाहते हैं या कभी कभार अपने एंड्रॉयड टीवी को यूज़ करते हैं, तो उस केस में आपको फिर मैनुअली जो है software को update करना होता है इसमें। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद आप नीचे देख सकते हैं डिवाइस प्रेफरेंसेस इस वाले ऑप्शन में जाएंगे। उसके बाद आप टॉप पे देखेंगे अबाउट की सेक्शन दिखाई देगी, ठीक है, इस पर क्लिक करेंगे और सबसे टॉप पे आ रहा है सिस्टम अपडेट, तो इस पर हम ओके प्रेस करेंगे। और उसके बाद अगर आप इंटरनेट से कनेक्टेड होंगे तो आपको इस तरीके से आएगा चेकिंग फॉर अपडेट्स और your system is up to date. हमारे केस में क्या है कि हमारा जो सिस्टम है अप टू डेट है, तो यहाँ पे आएगा install update करने का ऑप्शन, तो आप यहाँ पे डाउनलोड करेंगे उसको।
तो जैसे ही आपकी वो अपडेट्स है वो पहले डाउनलोड होगी, उसके बाद आपका टीवी रिस्टार्ट होगा और अपने आप ही अपडेट हो जाएगा, ठीक है। और मोस्टली अगर आपका टीवी वाईफाई से कनेक्टेड है तो आपको कुछ भी करने की रिक्वायरमेंट नहीं रहती, आपका जो टीवी है हमेशा वो ऑटोमेटिक ही अपडेट हो जाता है। क्योंकि मैक्सिमम लोग डीटीएच यूज़ करते हैं, उनके घर में वाईफाई नहीं होता बहुत सारे लोगों के, तो उस केस में फिर मैनुअली आपको जो है इसको अपडेट करना रहता है, ठीक है। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। वैसे तो सिंपल वीडियो थी ये। तो बाकी जिनको मालूम है हमारा टेलीग्राम चैनल भी है, उसमें हम आपको एंड्रॉइड टीवी से रिलेटेड जो है टिप्स एंड ट्रिक्स देते रहते हैं, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो मिलते हैं ऐसे किसी सिमिलर वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।